साबूदाना के साथ बनी हुई तो आपने बहुत सारी रेसिपीज़ ट्राई की होंगी, बट आज एक नई रेसिपी ट्राई करो जो कि है Sabudana Chutney Bombs, और इसे बिना फ्राई किए अप्पम पैन में बनाएंगे, है ना इंटरेस्टिंग। तो इसके लिए ना साबूदाना को बस आपको सारी रात के लिए भिगो कर रख देना है, ये फूल जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। और फिर एक चटनी बनानी है जिसके लिए ब्लेंडर जार में थोड़ा धनिया, अदरक, हरी मिर्ची, पनीर डाल दो साथ में, अटपटा सा है पर बहुत टेस्टी बनेगा। नमक, लाल मिर्ची और थोड़ा सा नींबू का रस डाल के बस मैंने ब्लेंड किया तो इस तरह का क्रीमी मिक्सचर बन गया। और फिर जो भिगो कर रखा हुआ साबूदाना था इसमें थोड़ी सी मूंगफली का पाउडर डाल दो और फिर उबले हुए आलू डालो, साथ में हरी मिर्ची, धनिया, सॉरी अदरक, और साथ में डालो नमक, लाल मिर्ची, चाट मसाला, भुना जीरा पाउडर, थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा नींबू का रस डाल के बस मिक्स कर लो। और फिर इस मिक्सचर में से थोड़ा सा पोर्शन लो, इस तरह से फ्लैट करना है, सेंटर में ये चटनी वाला पोर्शन स्टफ़ कर दो और फिर इसकी बॉल्स बना के अब इसको फ्राई करना है तो फ्राई कर लो, नहीं तो अप्पम पैन में इसको सेक लो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम क्रिस्पी बनते हैं ये। और कंप्लीट डिटेल रेसिपी टाइटल में ही है और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब।